नमस्कार दोस्तों, Naukari Gyan यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Haryana क्लर्क भर्ती 2024 के बारे में, जिसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी हमारे सामने आ चुका है। तो दोस्तों, ये एक बहुत बड़ी खुशखबरी है उन कैंडिडेट्स के लिए जो लगातार सीईटी की तैयारी में लगे हुए हैं, तो उनके लिए जो है ये हरियाणा क्लर्क की भर्ती आ चुकी है। तो दोस्तों, इसमें क्या योग्यता रहने वाली है, क्या आयु रहने वाली है, सारी जानकारी आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, जैसा आप देख पा रहे हैं, ये है office of the district and session जज करनाल। तो ये करनाल कोर्ट में वैकेंसी आई हुई है, ठीक है। ये है post of clerk for ad hoc, on ad hoc basis. Ad hoc basis पे जो है क्लर्क जो लगने वाले हैं उनके लिए ये एप्लीकेशन इनवाइट किए गए हैं। तो आप नंबर ऑफ पोस्ट देखेंगे तो 50 पोस्ट रहने वाले हैं। आप देखोगे आगे चलते हैं तो हम इसमें देखिए ये कंसो, ये देखिए 50 पोस्ट हैं, जनरल के लिए 24 पोस्ट हैं, एससी की 8 पोस्ट हैं, बीसी की 5 हैं, बीसीबी के लिए 4 पोस्ट हैं, पीडब्ल्यूबीडी के लिए ये सारी डिटेल्स आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। जो सैलरी रहने वाली है वो 25,500 पर मंथ रहने वाली है। ऑन एडहोक बेसिस पे ये जो है क्लर्क लगने वाले हैं, ठीक है। साथ में दिया गया है the number of vacancies में इंक्रीज और decrease due to creation और withdrawal of courts, retirement, promotion और otherwise during the selection process. No intimation in this regard will be issued separately. तो इसमें साफ तौर पर बताया गया है कि जो वैकेंसी हैं वो घट और बढ़ सकती हैं, इसके पीछे कारण कुछ भी हो सकता है, रिटायरमेंट है, प्रमोशन है या कोर्ट की अदर एक्टिविटीज़ हैं, उनके आधार पर जो कुछ भी आगे वैकेंसी इंक्रीज़ या डिक्रीज़ हो सकती हैं। जैसे भी कोई डिटेल होगी वो आपको सूचित कर दिया जाएगा उसके लिए। तो चलिए आगे देखते हैं इसमें क्या-क्या क्वालिफिकेशन रहने वाली है। तो दोस्तों देखोगे तो रिजर्वेशन है, रिजर्वेशन जो कैटेगरी है, रिजर्वेशन, रिजर्वेशन जो है एप्लीकेबल ओनली हरियाणा स्टेट के कैंडिडेट के लिए है जिसके पास हरियाणा डोमिसाइल है। जो अदर स्टेट के कैंडिडेट रहेंगे उनको जनरल कैटेगरी में काउंट किया जाएगा, इसमें ये दिया गया है। नेक्स्ट आगे बात करते हैं तो जो, <clears throat> जो रिक्रूटमेंट है वो accordance with rule 7 of Haryana subordinates court establishment recruitment and general condition of service rule 1997 के आधार पर जो है ये सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाली है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर जो है डिग्री ऑफ बैचलर, आप बीए पास आउट हो या फिर कोई भी इक्विवेलेंट डिग्री की हुई हो आपने रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, मतलब कि आपको ग्रेजुएशन पास आउट होना ज़रूरी है। अगर आपने ग्रेजुएशन किया है तो आप इन फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और साथ ही साथ आपको जो है मैट्रिक 10वीं कक्षा में हिंदी सब्जेक्ट आपके पास होना अनिवार्य है। आगे देखते हैं एज लिमिट की बात करते हैं तो दोस्तों एज लिमिट जो इसमें है 42 ईयर्स रखी गई है, 18 मिनिमम और 42 साल अपर एज रखी गई है, जो कि काउंट की जाएगी एक एक दो हज़ार चौबीस के माध्यम से, और फर्दर रिलैक्सेशन जो है वो दिया जाएगा हरियाणा डोमिसाइल के कैंडिडेट्स के लिए है ये सब। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों लास्ट डेट के लिए जो है बताया गया है लास्ट डेट चौबीस बारह दो हज़ार चौबीस यानी कि चौबीस दिसंबर दो हज़ार चौबीस इसकी जो है लास्ट डेट रहने वाली है। Mode of selection extra examination के थ्रू इसके जो है सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा। इसका जो सिलेक्शन क्राइटेरिया है वो इंग्लिश के पचास मार्क्स आएंगे और जनरल नॉलेज के पचास मार्क्स आएंगे। क्वालिफाइंग मार्क्स इसमें जो है लेने अनिवार्य हैं। आगे चलते हैं तो आगे मैं आपको बता देता हूँ जो इसमें दिया गया है। No candidate shall be considered for appointment unless he obtained forty percent marks in aggregate in written examination. तो क्या दिया गया है कि आपको फोर्टी परसेंट मार्क्स तो लेने ही लेने पड़ेंगे, उसके बाद आपका सिलेक्शन में फर्दर आगे वाली प्रोसेस के लिए आपको आगे बढ़ा दिया जाएगा। और साथ ही साथ आपको जो है जो टाइपिंग स्पीड है, टाइपिंग स्पीड यहाँ पे मांगी गई है थर्टी वर्ड पर मिनट। तो थर्टी वर्ड पर मिनट आपका टाइपिंग मांगा गया है। आपको ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है। सौ नंबर का आपका पेपर होगा जिसमें thirty three percent marks qualifying marks रहेंगे और चालीस परसेंट मार्क्स वाले कैंडिडेट्स को आगे जो है फर्दर डिटेल्स के लिए आगे भेज दिया जाएगा। आगे देखेगा तो यहाँ पर आपको फॉर्म कहाँ पर कैसे क्या करना होगा, तो ये बताया गया है कि जो करनाल कोर्ट की वेबसाइट है वहाँ पर आपको जो है फर्दर अपडेट मिलता रहेगा, कब एग्ज़ाम होना है, क्या प्रोसेस बाकी है, किन कैंडिडेट्स का रिजल्ट आया नहीं आया, वो सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर चेकआउट करते रहना पड़ेगा। फर्दर कोई भी जो नोटिस वगैरह है, मैसेज वगैरह कैंडिडेट को नहीं भेजा जाएगा। नेक्स्ट आगे चलते हैं तो एप्लीकेशन आपको कैसे क्या करना है, तो एप्लीकेशन जो है आपको ये जो करनाल कोर्ट है वहाँ पर ये दिया गया है, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज जुडिशल कोर्ट कॉम्प्लेक्स सेक्टर बारह करनाल में आपको जो है ये पाँच चौबीस बारह दो हज़ार चौबीस को इस एड्रेस पर आपको बाई हैंड या फिर जो है फर्दर जो भी <clears throat> process है वहाँ तक आपको अपनी एप्लीकेशन को भेजना होगा। साथ ही दोस्तों इसमें बताया गया है कि जो एप्लीकेशन रिसीव होंगे उनके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो जो हैं रिजेक्ट होंगे या सबमिट कर लिए गए हैं, वो सारी डिटेल आपको इसकी वेबसाइट पे जो हमने पीछे दिखाई है उस वेबसाइट पे आपको मिल जाएंगे। फर्दर आगे डिटेल मैं आपको बता देता हूँ। देखिए जो दोस्तों डिटेल दी गई है, आपका पहले टेस्ट होगा, टेस्ट के बाद टाइपिंग टेस्ट होगा, उसके बाद क्या प्रोसेस रहने वाला है देखिए बताएगा। After selection of candidate on the basis of written test and upon passing the computer professional test and computer typing test, original जो है डोमोसाइल शैल बी चेक्ड, जो भी है सारी चीज़ें आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट यहाँ पे चेक होने वाले हैं। No T A D A will be admissible to the candidate. किसी भी कैंडिडेट को T A D A paper देने के लिए नहीं दिया जाएगा। आगे आप देखोगे जो format of application can be downloaded from the website of district court Karnal given below. इस वेबसाइट से आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर सकते हो, उसको प्रॉपर तरीके से भर के करनाल कोर्ट में या बाई हैंड या फिर बाई पोस्ट के माध्यम से आप उसको भेज सकते हो। आगे देखोगे तो देखिए दोस्तों, ये बोला गया है incomplete application shall be rejected straight away. Incomplete application को वहीं पर रिजेक्ट कर दिया जाएगा। आप यहाँ पे देखोगे डिस्ट्रिक्ट सेशन जज करनाल चार बारह दो हज़ार चौबीस का ये जो है आज ही जो है ये आया हुआ है जो नोटिफिकेशन है, और सारी डिटेल्स आपको मैंने बता दी है, आपको कहाँ से क्या कुछ मिलने वाला है, ये सारी डिटेल्स आपके सामने शो हो गई है। आपको फॉर्म ये करनाल वेबसाइट जो है, करनाल जो है करनाल डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की वेबसाइट है, यहाँ से आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म लेना है। एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप करके अपने डॉक्यूमेंट अटैच करके सारी चीज़ें बाई पोस्ट या बाई हैंड आपको करनाल सेशन कोर्ट में जो है इनको भेज देना है। तो दोस्तों ये वैकेंसी आई हुई है, जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हैं वो इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और दोस्तों ऐसी ही ज़बरदस्त जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।